तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 21st October 2023 का most important current affairs तो चलिए बीनादेर किये शुरू करते हैं अमरितकल विशन 2047 which was recently unveiled is associated with which field तो दोस्तों जो अमरितकल विशन 2047 recently unveiled किया गया है वो किस field के साथ जुड़ा हुआ है तो इसका अंसर क्या है option B is the right answer maritime industry ठीक है maritime industry चलिए आगला देखते हैं what is the theme of air weather day 2023 तो दोस्तों air weather day 2023 का इस बार का theme क्या था यह है आपका option A इसका प्राइट ज़िए आगला देखते हैं जबर इसका पहली बार जो है लॉञच क्या है option A Japan जपन इस दा राइट अंसर चलिए आगला देखते हैं तो दोस्तों इंडिया का जो टॉलेस्ट नेशनल फ्लैग है वह अब वागा बॉर्डर में मौझूद है ठीक है और इसका इस जो हाइट है फूर वन इट फीट इसको याद राखना ठीक है फूर निट फीट चलिए है वह रिसेंटली बीन एवाइड दे गोल्डन पीकॉक एवाइड इन डिजस्टर मैनेजमेंट तो दोस्तों इसका अंसर क्या होगा आप्शन सी आरे सी लिमिटेट ठीक है चलिए है तो दोस्तों 23 का थीम क्या था इस पर इसका अंसर है ऑप्शन ए पार्लामेंट्स फॉर वान आर्थ वान फेमिली और वान फ्यूजर विच स्टेट इनिशिटेट द फूर्थ इटारेशन आफ दे मिशन शुक्ति केंपाइन विच सिक्स तो एमपावर ओमन इसका अंसर क्या है दोस्तों इसका अंसर है ऑप्शन बी यूपी उद्दर प्रदिश ठीक है चलिए इंडिया फर्स्ट रिजिनल रेल रैपिट एक्स बिंग रान फॉर हां मेनी किलोमेटर्स इन फर्स्ट फेस्ट दोस्तों रैपिट एक्स जोकी आप नमु भारत नाम से अप्रुग जानते हो तो इस इसका अंसर होगा यह पर आप्शन बी बंगलादेश ठीक है बंगलादेश इस दा राइट अंसर चलिए आज का लास्ट कुश्चन देखते हैं डिपार्टमेंट आप इनिमेल हस्पेंटरी एंडेरिंग लॉंच्ट एहिल प्रोग्राम इन विच स्टेट तो दोस्तों एह अगर अच्छा लगा है तो लाइक शिर और सब्सक्रीब जरूर करना थैंक यू सो मुच पर वाचिंग दिस वीडियो